तो आज की वीडियो में आप सभी लोग के साथ सेयर करूंगी गंधारी साखी बहुत ही सिंपल तरीके से बना के तियार करूंगी लाल गंधारी साखी रेस्पित चोलाई की साग भी से बोला जाता है तो सबसे पहले हम मैंने यहां पर कहा कि आदा केजी साग ले लिया इसको सबसें कर दोता है इस थारीके से में तरह करूंगी संब जितना है सब कार के कर दूँगी साइड कर दूगी जितना है सब को यहां पर देख सकते हैं मैंने सब कार केक सब कर दिया है और यहां पर मैंने साइड में कर दिया यह मुटे मोटे उंसले लिया नहीं पकते हैं दो पर ढहने पें ज्यार देंगे बार्व कर चुका है और यह बीजाद गानी च्णार पछोड़ा यहां देख सकते मैं यह समझेंगे कि हम आपके तयार हो चुका है फ्रेंड बहुत जल्दी बन के त्यार हुआ यह जो एक बिल्कुल मतलब प्रफेक्ट बनके त्यार हो चुका है और अब क्या करेंगे इसे उतार देंगे और इसे हम चौक लेंगे तो चौकने के लिए में यहांपे क्या किया है मिर्ची प्याज और एक टमाटर काट लिया है और लास्टोन और सूखी बाली लाल मिर्च यहां पर मैने फ्राइफ लिया है इसे हम गरम कर लेंगे उसके बाद दो तीस्पून ना Laa Mars डालेंगे सूखी बाड़ी लाल मिर्च वो डाल देंगे आप इसे हम भूलेंगे उसके बाद क्या करेंगे के एक मैंने मीडियम सच का प्याज वारी काट लिया था और इसके बाद हरी मीर्च से कटा हुआ डाल देगे और इस सब को बहुन लेंगे हम इन्हें हम धख देंगे क्योंकि इसके चितंके वह उड़ते हैं हरी मीर जाने के बाद देल मूड़ने लगती है तो इसे थोड़ा दिर के लिए धख करके गोल्वन ब्राउन के लिए तक पका लेंगे प्याज को भी तो यहां पर देख सकते मैं इसे भूल लिया बनिया से तो तक यहां भूल तक यहां से तेख सकते हैं तो अब मैं दरीआ की पती थोड़ी सी हराव डाल दूंगी जाच से भी कि आंने के लिएक हम नोले तक आकि इसका टेस्टी लगती फ्रेंट खाने में रोटी से ज्यादा चावल में लगता है खाने में, आपतार धुटी रोट्स आप लोग एक बाड़ जरूर इस तरीके से बना के ट्राइ करें अगर वीडियो अच्छा लगा हो तेक लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थेंक्यू फूर बाचिक मिलते नेक्स्ट वीडियो तब तक के लिए बाई